Hello friends, आपका BAMS first year channel में स्वागत है। हम आज Tridosha Vijnan के कुछ MCQ पे डिस्कशन करेंगे। तो पहला है त्रिदोषासार। त्रिदोष कौन से हैं? तो इसका सही जवाब है वात, पित्त और कफ। फिर दूसरा है, देखो उसका बी ऑप्शन में है सत्व, रज और तम। अगर ये क्वेश्चन कैसे बनेगा कि त्रिगुण कौन से हैं, तो आप लिखोगे सत्व, रज और तम। त्रिदोष, त्रिदोष में वात, पित्त, कफ, फिर त्रिगुण में सत्व, रज, तम। फिर मानसिक दोष बोला जाए तो रज और तम। सत्व जो है वो मानसिक दोष नहीं है, वो मानसिक गुण है। मानसिक गुण में तीनों आएंगे, सत्व, रज और तम। फिर सी ऑप्शन तो कुछ अलग ही है, वात, पित्त, रज, ये तो हो नहीं सकता। फिर सत्व, आत्मा, शरीर, इसको क्या बोला जाता है? त्रिदंड। त्रिदंड में सत्व, आत्मा, आत्मा, शरीर। फिर दूसरा MCQ है सोम मीन्स, सोम का मतलब क्या है? कफ। ये मैंने बेसिक वीडियो में समझाया है, ठीक है। खरत्व, तीसरा MCQ, खरत्व is the characteristics of dash महाभूत। खरत्व किसकी कैरेक्टरिस्टिक है, किसका गुण है? तो इसका सही ऑप्शन है पृथ्वी। सबके गुण मैंने आपको बताए थे, ठीक है। तो खरत्व किसका गुण है? पृथ्वी का। चौथा MCQ है भ रिप्रेजेंट डैश एलिमेंट्स। भ किसको रिप्रेजेंट करता है? एक तो आता है ख और एक आता है भ। ख रिप्रेजेंट करता है आकाश को और भ रिप्रेजेंट करता है अग्नि, मतलब कि तेज को, ठीक है। फिर है पांचवा MCQ, अंतरिक्ष रिप्रेजेंट डैश महाभूत। अंतरिक्ष कौन से महाभूत को रिप्रेजेंट करता है? तो इसका सही आंसर है आकाश। सिक्स्थ है गंध is the गुण ऑफ डैश महाभूत। गंध कौन से महाभूत का गुण है? तो इसका सही आंसर है पृथ्वी। फिर जो है सेवन्थ MCQ, स्पर्श is the गुण ऑफ डैश महाभूत। स्पर्श किसका गुण है? तो इसका करेक्ट आंसर है वायु। रूप is the गुण ऑफ डैश महाभूत। रूप किसका गुण है? तो इसका करेक्ट आंसर है तेज। फिर रस is the गुण ऑफ द डैश महाभूत। रस किसका गुण है? तो इसका करेक्ट आंसर है आप। आपका मतलब है जल, वाटर, ठीक है। तो आपको सारे महाभूत के गुण पता होने चाहिए। आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी। आकाश का गुण है शब्द, वायु का गुण है स्पर्श, आकाश, वायु, अग्नि, अग्नि का गुण है रूप, जल का जल का गुण है रस और पृथ्वी का गुण है गंध। तो आपको ये पांचों महाभूत के गुण पता होने चाहिए, ठीक है। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो please like, share and subscribe the channel.